Welcome to my channel S K knowledge class. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा 12th बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए प्रैक्टिकल कॉपी कैसे लिखना है। फिजिक्स और केमिस्ट्री का दोनों का कॉपी है मेरे पास दोस्तों भरा हुआ। बिल्कुल अच्छे तरीका से मैं आपको समझाऊंगा ताकि आपको फुल में फुल नंबर मिले, प्रैक्टिकल में एक भी नंबर आपका ना कटे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। देखिए दोस्तों, फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों है। कॉपी आपको खरीद लेना है, ठीक ना। कोई भी कॉपी हो, ठीक ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है। भरना कैसे है मैं वह समझा रहा हूँ। देखिए, पहले मैं फिजिक्स का बताता हूँ, उसके बाद केमिस्ट्री का बताऊंगा। देख सकते हैं कॉपी में ही आपको बुक मिलेगा, ठीक ना। इसी बुक से आपको लिखना है ध्यानपूर्वक, ठीक ना। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जब कॉपी उल्टाएंगे इस तरह का आपको इंटरफेस दिखेगा। यहाँ जो है आपको नाम, class, roll number, exam number जो लिखना है, यह सब आपको स्कूल में जाके लिखना है सर से पूछ के, क्योंकि आपको थोड़े पता है एग्जाम नंबर क्या है, एग्जाम नंबर आ, क्या है आपका, कोई पता नहीं है दोस्तों, ठीक ना। तो आप लोग जाके यह स्कूल में भरिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। पहले आपको अपने से कॉपी भर लेना है पूरा, ताकि आपको नंबर बेहतर मिले दोस्तों, ठीक ना। देखिए दोस्तों, यह जो कॉपी भर के दी है, ज्योति कुमारी नाम है, वह अच्छा राइटिंग है उनका, देख सकते हैं हैंड राइटिंग बहुत सुंदर है। तो वह भर के दिए हमको वीडियो बनाने के लिए, कॉपी देने के लिए दिल से धन्यवाद उनका, ठीक ना, जो हमें वीडियो बनाने के लिए कॉपी दी है, ठीक। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको किताब भी खोल लेना है, ठीक ना। यहाँ आपको लिखा हुआ मिलेगा प्रयोग यानी कि एक्सपेरिमेंट, ठीक ना, प्रयोग संख्या, एक्सपेरिमेंट नंबर, ठीक। आपको जो भी मन करे, जो भी लिखने का, वह आप लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं। यह आप पे डिपेंड करता है कौन सा आपको लिखना है, ठीक। अब ध्यान से आपको समझना है। इधर आपको पेज नंबर बैठा लेना है दोस्तों, ए इधर एक और उसी प्रकार दो, दो तीन, इस प्रकार करके पेज नंबर बैठा लीजिएगा आप, ठीक ना। डेट बाद में भी डालिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए दोस्तों, जैसे कि यह लिखी है एक्सपेरिमेंट नंबर वन, यहाँ देखिए प्रयोग संख्या एक्सपेरिमेंट नंबर वन आपको यहाँ लिख देना है। फिर यहाँ क्या लिखा है, प्रयोग का नाम, आपको यहाँ प्रयोग का नाम दे के, जैसे यहाँ लिखा हुआ है प्रयोग का नाम दे देना है। जो भी प्रयोग का नाम है, धारा एवं विभवांतर के बीच ग्राफ द्वारा किसी किसी दिए गए तार का प्रति सेमी प्रतिरोध निर्धारण, सेम वैसा यहाँ देखो लिखा हुआ है ना, लिख देना है आपको, ठीक। और यही चीज जो यहाँ प्रयोग संख्या वन यानी कि एक्सपेरिमेंट नंबर वन में लिखा हुआ है, सेम आपको यहाँ जो दिया है दोस्तों नेम ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, यहाँ भी आपको वही चीज डालना है जो इसका प्रयोग का नाम है, धारा एवं विभवांतर, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको इसमें डाल देना है दोस्तों, ठीक ना। यहाँ जो है एक्सपेरिमेंट का नाम आपको डालना ही होगा दोस्तों, ठीक, ताकि आपको फुल नंबर मिले। उसके बाद डेट आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते। पेज नंबर आपको डालना है। पेज नंबर यहाँ जो आप लिखेंगे कि पेज नंबर एक में है, तो आपको पेज नंबर एक लिख देना है इसमें, ठीक।
अब क्या करना है इतना तो समझ गए, ध्यान से आपको देखना है, फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों का मैं आपको बताऊंगा। अब उसके बाद जो दिया हुआ है सेम आपको उतारना है और कुछ नहीं करना होता है दोस्तों, सिर्फ अच्छे हैंडराइटिंग के साथ आपको उतारना है। जैसे कि आवश्यक उपकरण, आपको भी आवश्यक उपकरण मन है तो इंग्लिश में लिख सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, सारा उतार देना है दोस्तों आपको सेम टू सेम। उसके बाद क्या है दोस्तों, सिद्धांत है, देख सकते हैं सिद्धांत आपको यहाँ लिख के पूरा उतार देना है दोस्तों, जैसे देख सकते हैं उतारा हुआ है, ठीक। उसके बाद दोस्तों यहाँ लिखा हुआ मिलेगा प्रयोग विधि, आपको भी प्रयोग विधि लिख के सारा चीज़ लिख देना है। उसके बाद दोस्तों एक लाइन पेज के बाद ना आपको एक सादा पेज भी मिलेगा उसके पीछे, इसलिए सादा पेज रहेगा। यह जो दोस्तों यहाँ चित्र बना हुआ है इसको बनाना है आपको। चित्र आपको एक बेहतर तरीका से पेंसिल से बना लेना है ताकि आपको पूरा नंबर मिले प्रैक्टिकल में, ठीक ना, पूरा नंबर मिले आपको। चित्र इसी प्रकार बना लेना है। उसके बाद जो बचा था इधर लिखा हुआ, ठीक ना, किताब में सेम देखो इधर लिखा हुआ है, तो सेम आपको लिखना है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ठीक ना। इस प्रकार आपको पूरा लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों फिर आपको कम से कम देखिए चार पाँच पेज जो है ना, यानी कि चार पाँच एक्सपेरिमेंट आपको लिखना है। समय है आपके पास तो पूरा लिख सकते हैं जितना यहाँ बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक ना। इधर जितना बॉक्स में दिया है आप लिख सकते हैं। यह एक पहला है, इसमें पहला भरना है, फिर आगे लिखेंगे दूसरा भरना है, तीसरा भरना है, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, सात गो है तो आप सात गो एक्सपेरिमेंट लिख सकते हैं आपके पास अगर समय है। नहीं तो कम से कम तीन चार पाँच, कम से कम आ, कम से कम तीन लिखिएगा, ठीक ना। समय है तो आप पूरा लिख दीजिएगा ताकि आपको पूरा नंबर मिले, ठीक ना। मैं लिखने के लिए बता रहा हूँ, वह आपके पास कितना टाइम है आप पे डिपेंड करता है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं यह प्रयोग संख्या जो है एक्सपेरिमेंट नंबर दो, दो का लिखा है, देखो यहाँ है ना, प्रयोग संख्या दो, एक्सपेरिमेंट नंबर दो किताब में भी रहेगा, ठीक। सेम वही किया है। फिर प्रयोग का नाम, प्रयोग का नाम आपको लिख देना है जो यहाँ लिखा हुआ है, ठीक। सेम फिर आवश्यक उपकरण, फिर आवश्यक उपकरण डाल के यहाँ लिख देना है दोस्तों सारा चीज़। फिर आपको मिलेगा आ, सिद्धांत, सिद्धांत में भी देखो यहाँ सिद्धांत डाल के पूरा लिखा हुआ है, ठीक। उसके बाद जो यहाँ दिया हुआ है सारा चीज़ लिख देना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है दोस्त सिद्धांत हो गया, फिर इधर मिलेगा आपको, ठीक ना। यहाँ देख सकते हैं चित्र भी है, ठीक, चित्र भी आपको इधर बना लेना है। देख सकते हैं चित्र भी बना हुआ है और बहुत अच्छा इनका हैंडराइटिंग है, चित्र भी गजब बनाती है, ठीक ना। कॉपी देने के लिए दिल से थैंक यू, क्यों हमें, क्योंकि हमें कॉपी दी वीडियो बनाने के लिए, ठीक ना। उसके बाद दोस्तों फिर वही आपको क्या करना है, यहाँ जो इधर आपको बॉक्स दिख रहा है इसमें आपको एक्सपेरिमेंट नंबर टू लिख देना है, जो भी है इसका एक्सपेरिमेंट टू जो कॉपी में लिखे हम प्रयोग संख्या दो का, यहाँ दो नंबर डाल के ये उतार देना आपको। यहाँ देख सकते हैं एक दो तीन, तीन लाइन बना हुआ है, तीन बॉक्स इसमें आपको लिख देना है आपको, ठीक ना।
उसके बाद दोस्तों पेज नंबर भी आपको डाल देना, आप कौन सा पेज में बनाए हैं। जैसे कि यहाँ पेज नंबर डाला रहेगा तो सही रहेगा, यहाँ नहीं डाली है आपको डाल देना है, ठीक। तो यह आपका हो गया एक्सपेरिमेंट टू। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ देख सकती है, देख सकते हैं आप लोग एक्सपेरिमेंट थ्री भी लिखी है इसने, ठीक ना। एक्सपेरिमेंट थ्री यहाँ देख सकते हैं, प्रयोग का नाम देखिए, प्रयोग का नाम लिखा हुआ है ना, आ, मीटर सेतु का प्रयोग करते हुए प्रतिरोधों को समांतर तथा श्रेणीक्रम संयोजन के नियमों का सत्यापन, यहाँ सेम लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक। उसके बाद आवश्यक उपकरण, आवश्यक उपकरण डाल के आपको पूरा लिख देना है, ठीक ना। अब बहुत विद्यार्थी यह सोचता होगा कि सर अगर आ, लिखते लिखते पेज बच जाए, यानी कि इसमें बच जाए तो आगे कहाँ लिखेंगे। तो दोस्तों एक बात याद रखिएगा, जहाँ आपका ख़त्म होता है ना आपको वहीं छोड़ देना है, कोई दिक्कत नहीं है कि हमें पूरा ही लिखना है, उससे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आधा ही आप छोड़ सकते हैं, बस पेज भरना है। टीचर लोग जो देखते हैं ना, पेज देखते हैं कि कितना भरा है, ठीक, बस पेज आपको भरना है। इसमें भी देखिए दोस्तों एक्सपेरिमेंट थ्री में आपको चित्र मिलेगा, वह चित्र बना दिया इसने, देखो है ना, चित्र चित्र बना दी है। इसमें दो चित्र है लेकिन एक चित्र बना दी है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बस बना देना है। सिर्फ वह लोग पेज देखते हैं भरा हुआ है यार। फिर देख सकते हैं एक्सपेरिमेंट फोर, एक्सपेरिमेंट फोर इसमें भरी है, ठीक ना, दिखा देते हैं दोस्तों, यहाँ है, है ना, प्रयोग संख्या चार यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ नंबर दे देना आपको क्या लिखना है। उसके बाद प्रयोग का नाम, प्रयोग का नाम जो है दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है, इसको उतार देना है। फिर आवश्यक उपकरण, आवश्यक उपकरण लिख के पूरा लिख देना है। इस प्रकार जितना आप लिख सकते हैं उससे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बस याद रखिएगा चित्र भी आपको बनाना है और इधर जो एक्सपेरिमेंट नंबर है इसमें आपको डालते जाना है। जैसे चार का लिखना है, चार यहाँ, एक दो तीन चार यहाँ है दोस्तों, चार नंबर में है। तो आपको जो ये प्रयोग का नाम है ये पूरा इसको इसमें उतार दीजिएगा आप लोग, ठीक। पेज नंबर भी डाल दीजिएगा। बस इस तरीका से आप पूरा भर सकते हैं। अगर आपके पास समय है तो दोस्तों आप पूरा भर दीजिएगा, देख सकते हैं इसमें पूरा भरा हुआ है, ठीक ना। आपके पास समय है तो आप पूरा भर दीजिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ठीक। और देख सकते हैं दोस्तों इसने भी जो है आ, समय कम होने के कारण आ, कुछ पेज छोड़ दिया है, देख सकते हैं ना खाली, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास कितना समय है आप अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। ये अब केमिस्ट्री का बात कर लेते हैं, इसमें भी दोस्तों सेम उसी प्रकार यह सब आपको कॉलेज में ही भरना है सर से पूछ के, बाकी नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसमें भी आपको किताब मिलेगा, ठीक। अब कितना पहले कॉपी खोल लेना दोस्त, सेम उसी प्रकार जैसे फिजिक्स में है ना, सेम उसी प्रकार आपको केमिस्ट्री में भी भरना है, ठीक। यह दोनों बगल इसलिए दिया है दोस्तों कि अगर इधर आपका भर गया एक्सपेरिमेंट नंबर तो आप इधर भी एक्सपेरिमेंट नंबर लिख सकते हैं, ठीक, इसीलिए दोनों पार है। तो आपके पास जितना समय रहेगा उस उसी के अनुसार ना आप लोग पन्ना कॉपी भरिएगा।
ठीक। तो अब फिर देखिए दोस्तों, प्रयोग एक्सपेरिमेंट नंबर वन किताब में ही मिलेगा आपको, देख सकते हैं दोस्तों, है ना, प्रयोग संख्या वन, तो इसमें एक्सपेरिमेंट नंबर वन, ठीक ना, इंग्लिश में एक्सपेरिमेंट नंबर कहते हैं। अब यहाँ आपको प्रयोग का नाम डाल देना है, जैसे कि प्रयोग का नाम जो भी है देख सकते हैं, सेम उतार दिया है इसने, सेम इसी प्रकार आपको उतारना है। एक बात याद रखिएगा, हैंडराइटिंग आपका सही होना चाहिए, ज़बरदस्त होना चाहिए, ठीक। उसके बाद दोस्तों आवश्यक उपकरण, आवश्यक उपकरण लिख के इसने लिख दी है पूरा, सेम जो है आपको सेम उसी प्रकार आपको उतार देना है। एक बात याद रखिएगा, अगर दोस्तों आपका यहाँ मतलब पूरा ख़त्म हो जाता है, कुछ वर्ड बच जाता है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं, आपको वहीं छोड़ देना है जहाँ तक आपका एडजस्ट होता है। उसके बाद दोस्तों इसमें जो है चित्र नहीं बनाई है इसने, ठीक ना, चित्र है ही नहीं इसमें, चित्र कहीं नहीं है दोस्तों, चित्र नहीं बनाई है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। फिर प्रयोग संख्या जो एक्सपेरिमेंट नंबर दो लेख चले गई। एक बात हम बताते हैं आपको, इसमें भी जो बॉक्स है आपको एक्सपेरिमेंट नंबर जो लिखना है वह मैं आपको बताता हूँ कैसे लिखना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ है ना experiment number, name of the experiments, यहाँ जो आपको डालना है दोस्तों, यह जो है एक्सपेरिमेंट का नाम डालना है, प्रयोग का नाम। तो प्रयोग का नाम इसमें जो है, जो आप वहाँ लिखे थे कॉपी में, सेम उसको इसमें उतार देना है। फिर हम बताए थे फिजिक्स में जैसे पेज नंबर भी आपको लिख देना है, ठीक। उसी प्रकार सेम आप पूरा भर दीजिएगा कॉपी दोस्तों, ताकि आपको बेहतर नंबर मिले। इसमें राइटिंग ही देखा जाता है। फिर जैसे एक्सपेरिमेंट नंबर दो है दोस्तों, एक्सपेरिमेंट नंबर दो मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को, ठीक ना। यहाँ है ना, देख सकते हैं प्रयोग संख्या दो, दो को भरा है। फिर प्रयोग का नाम यहाँ लिखा हुआ है, प्रयोग का नाम जो भी है आपको उतार लेना है। फिर क्या है दोस्तों, आवश्यक उपकरण, देखिए आवश्यक उपकरण जो है लिख दिया है इसने। फिर आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आपका क्या है, सिद्धांत है, यहाँ देख सकते हैं सिद्धांत, सिद्धांत यहाँ लिखा हुआ है, ठीक। इसी प्रकार आपको लिख देना है। फिर जो बचा उससे कोई दिक्कत नहीं, आपको वहीं छोड़ देना है। फिर आगे आपको लिखना है, जैसे एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री, इसमें जो बचा उसको छोड़ देना है, कोई दिक्कत नहीं है आपको, ठीक ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और या आप जो अगर मन है आपका कि पहला पेज में जो बचा पहला एक्सपेरिमेंट उसे दूसरा पेज में लिखने का, तो आप लिख सकते हैं, लेकिन एक्सपेरिमेंट नंबर में आपको वही डालना है पहले वाला, ठीक ना, याद रखिएगा। जो भी पार्ट अगर बचा है इसमें आपको लिखना है दूसरा पेज में, तो एक्सपेरिमेंट नंबर वही डाल दीजिएगा। जैसे आप दो का उधर आधा बचा था तो दो ही डालना आपको, ठीक। आगे लिखना है तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री है, यहाँ देख सकते हैं एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री है। फिर थ्री का क्या है, प्रयोग नाम, यहाँ आपको मिलेगा प्रयोग नाम, सेम उतार देना है। उसी प्रकार सेम आपको उतार देना है। अब जैसे प्रयोग नंबर थ्री में जो है इसमें बहुत सारा है, इसमें आपका मान लीजिए बच गया कुछ, आधा पार्ट आपको इस पेज में लिखना है तो आपको वही थ्री ही डालना होगा, क्योंकि आप उसी का बचा हुआ इसमें लिख रहे हैं, ठीक, इसलिए सेम डालना है, नहीं तो आप अगला भी लिख सकते हैं आगे नेक्स्ट वाला, ठीक ना। तो इस प्रकार आपको प्रैक्टिकल कॉपी भरना है। हम फिजिक्स केमिस्ट्री सब दिखा दिए, देख सकते हैं सारा भरा हुआ है। प्रयोग नंबर डाल डाल के आप भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि अक्सर विद्यार्थी इसी में कंफ्यूज होता है कि यहाँ क्या भरे और इसमें कैसे भरे, ठीक ना, प्रयोग संख्या वगैरह में, ठीक ना। जैसे इसने आ, एक्सपेरिमेंट नंबर सेवन को भरी है, इसमें मैं दिखाता हूँ सेवन का, ठीक ना, पूरा ध्यान से आपको देखना है, समझ लेना है, ताकि आपको पूरा नंबर मिले दोस्तों, ठीक ना। देख सकते हैं दोस्तों एक्सपेरिमेंट नंबर सेवन का प्रयोग का नाम को प्रयोग का नाम डालना है। उसके बाद आवश्यक, आवश्यक उपकरण है, आवश्यक उपकरण लिख के आपको लिख देना है। उसके बाद दोस्तों क्या है, आवश्यक रासायनिक पदार्थ, आवश्यक रासायनिक पदार्थ। उसके बाद सिद्धांत, यहाँ भी आपको सिद्धांत मिलेगा, लिख देना है। चित्र अगर आपको बनाना है तो आप बना सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। इधर सादा पेज में आपको चित्र बना लेना है। तो इस प्रकार आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल कॉपी लिखना है। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। और दोस्तों आ, अगर आप आपके पास समय है तो आप पूरा कॉपी भर सकते हैं, नहीं है तो कम से कम तीन गो भरिए, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा हैंडराइटिंग होना चाहिए आपका, ठीक।